हलो दोस्तों, वेलकम करता हूँ मैं आपको आपके अपने यूटूब चैनल Civil Engineer FBH में तो दोस्तों, आज हमारी वीडियो है Rise and Fall Method के बारे में Rise and Fall Method के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई है और Height Up Instrument Method के बारे में भी मैंने पहले भी वीडियो बनाई है तो उनके व्यूज जो है तकरीबन दो लाख को पार कर गए है तो अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखिया है वो वाली वीडियो भी आप चेक कर सकते हैं तो आज मैं Detailed Way में और एक Numerical लेकर आया हूँ Rise and Fall Method के बारे में पूरा डिसकस करेंगे कि कैसे Rise and Fall Method हम सौलू करते हैं Easiest Way में तो यहाँ पर हमारे पास Rise and Fall Method दिया हुआ है एक Question दिया हुआ है हमारे पास The following readings are taken with the 4 meter setup by a dumpy level given benchmark 100 meter benchmark हमारे पास 100 meter का दिया है और यह readings हमने ली हुई है तो यह different readings है हमारे पास और the instrument was shifted after 5th and 9th reading तो instrument को हमने shift किया है 5th और 9th reading के बाद हर एक बंदे को जो है Rise and Fall Method समझ में आ जाता है लेकिन यह readings को हम किस reading को कहां पर लिखेंगे इसमें confusion हो जाता है हर एक बंदे को इसमें ज्यादा confusion हो जाता है तो पहले मैं आपको discuss करूँगा कि कैसे हम इन readings को जो है इस table में भर देंगे तो आपको वो clear कर दूँगा मैं पहले तो यहाँ पर हमारे पास जो है अगर हमने यह instrument यहाँ पर रखा हुआ है तो यह होता है हमारे पास instrument और यहाँ पर हमने staff रखा जो भी हम इस instrument से पहली reading लेते हैं पहली reading जो भी हमने ली उसे हम back side कहते हैं यह हमेशा आपको याद रखना है फस्ट reading is taken from the instrument is called back side इसलिए मैंने पीशे वाली side दिखा दिया ताकि आपको यह याद रहे पहली reading जो होती है back side reading होती है अब हमारे पास ऐसे ground है हमारे पास तो हमने एक staff यहाँ पर रख दी दूसरी यहाँ पर दूसरी बार यहाँ पर रख दी तीसरी बार यहाँ पर रख दी चोथी बार यहाँ पर रख दी for example मैं कह रहा हूँ अब दूसरी जो reading होगी तीसरी reading चोथी reading ये सब reading जो आएंगी ये intermediate sites आजाएंगी मतलब कि ये भी reading intermediate site ये भी reading intermediate site ये भी reading intermediate site और अगर हमें ये reading last वाली reading लेनी है और इसके बाद instrument यहाँ पर set करना है फिर से अगर हमारी ये reading last reading है और इसके बाद हमने instrument यहाँ पर set करना है अगली जगा तो ये वाली reading जो होगी ये अगर पिछले वाली की last reading है last reading तो इसको हम क्या कहींगे इसको हम कहींगे four site मतलब ये वाली जो reading आएगी इसको हम फिर four site कहींगे हमेशा याद रखना कि जो भी पहली reading होती है instrument से उसे हम back sight कहते हैं और जो भी last reading होती है उसे हम उसको हम कहते हैं four sight और जो भी beach वाली reading हम लेते हैं उसको कहते हैं intermediate sight तो हमने क्या किया यहाँ पर यह जो पहली reading जो आ जाएगी 1.532 यह पहली reading है first instrument की तो यह back sight आ जाएगी 1.532 अब आ जाते हैं next, next है हमने fifth के बाद हमने जो है instrument को set किया है तो fifth के बाद किया है मतलब कि यह वाली भी intermediate sight आ जाएगी 2.015 intermediate sight यह भी intermediate sight 2.302 यह भी intermediate sight ही आ जाएगी 1.635 यह भी intermediate sight ही आ जाएगी अब देखना है first, second, third, fourth, fifth fifth reading के बाद हमने situation change किया मतलब कि यहाँ पर हमने situation change किया यहाँ पर हमने situation change किया तो यह आ गई पहली back sight, beach वाली सारी आ गई intermediate sight और यह last reading है तो यह क्या आ जाएगी यह आ जाएगी हमारे पास four sight तो four sight हमारे पास one point three one three आ जाएगी one point three one three अब देखा आपने पहली reading जो होती है वो back sight होती है और जो भी beach वाली reading होती है वो आ जाती है back sight लेते हैं हम इसी point पर फिर से stop रखते हैं और यहां पर हम back sight लेते हैं फिर से इसी stop पर हम back sight लेते हैं तो इसी stop पर back sight लेने का मतलब क्या है कि अगर हमने इस पिछले वाले point पर four sight ली है इसी point पे हम back sight ले रहे हैं दूसरे instrument की मतलब कि इसी की seed में हमें अगली वाली जो है वो back sight आ जाएगी क्योंकि ये first reading आ जाएगी दूसरे instrument setup की तो इसी की seed में हम back sight यहाँ पर लिखेंगे 2.210 और आगे जो है आगे ये भी intermediate sight, ये भी intermediate sight ये भी intermediate sight 9 ये intermediate sight नहीं आ जाएगी ये 2 intermediate sight आ जाएगी क्योंकि ये 9 पे हमने फिर से change किया तो ये 4 sight आ जाएगी ये आपको याद रखना है ये 2 ये back sight ये intermediate sight intermediate sight और ये जो आ जाएगी ये आ जाएगी 4 sight तो 2.210 हमने back sight लिखा ऐसे हमारे पास 2.416 intermediate sight आ जाएगी ये वाली भी intermediate sight 1.012 तो ये 9th reading है 9th reading के बाद हमने instrument setup किया है change तो यहाँ पर क्या आ जाएगी ये वाली reading जो आ जाएगी ये आ जाएगी हमारे पास 4 sight 4 sight हमारे पास 2.642 आ जाएगी और आगे वाली reading फिर से क्या आ जाएगी यहाँ पर instrument हमने set किया तो अगली reading जो है वो फिर से क्या आ जाएगी back sight लेकिन इसी के seed में इसी के seed में back sight आ जाएगी 1.125 और ये intermediate sight आ जाएगी 2.126 और ये last reading है last reading मैंने आपको पहले ही बता दिया है last reading आपको 4 sight में लिखनी होती है तो यहाँ पर मैं देखा देता हूँ last reading जो है हमारे पास वो 4 sight में लिखनी है 4 sight 1.902 तो यहाँ पर मैं 1.902 यहाँ पर लिख देता हूँ क्योंकि यह जो है 4 sight आ जाएगी last reading तो यह हमारे पास 4 sight तो अभी तक आपने सीखा कि हम यह जो readings यहाँ पर दी हुई है हमारे पास different readings हमारे पास दी हुई है इनको हम table में कैसे set करेंगे इन readings को हम table में कैसे set करेंगे अब मैं आपको एक और concept बता रहा हूँ कि rise क्या होता है और fall क्या होता है तो उसके लिए आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा यह देखिए यह अगर हमारे पास एक instrument है यह अगर हमारे पास एक instrument है और यहाँ पर हमारे पास ground ऐसा हुई है कुछ अगर मैं यहाँ पर एक reading ले लू इनस्टुमेंट से तो वो आ गई वो आ गई अब मैं दूसरी स्टाफ यहाँ पर रखूँगा तो यहाँ पर मैं एक और reading ले लूँगा इस पर reading आ गई 2.5 2.5 अब अगर मैं पिशली reading यह है और next reading यह है पिशली reading मैं से next reading को माइनस करूँ तो मेरा negative मैं आ जाएगा 0.5 मेरा negative मैं आ जाएगा 0.5 अगर पिशली reading मैं अगली reading माइनस करने के बाद negative मैं आ गया तो हमारा फाल होता है तो हमारा फाल होता है यहाँ पर भी आप देख सकते हैं यह फाल हो रहा है यहां से पिछली रीडिंग में अगली रीडिंग माइनस करने के बाद अगर नेगेटिव वैल्यू आ गई तो वो फाल कहलाता है ऐसे ही यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा राइज की से कहते हैं अगर मैंने इंस्टुमेंट यहां पर सेट किया और हमारे अगली रीडिंग मैंने ली तो यहां पर इंस्टुमेंट सेट अप किया थोड़ा ज्यादा ही हो गया यह और यहां पर फार एकजापल वैल्यू 0.5 आ गई मेरी रीडिंग क्योंकि रीडिंग तो हमेशा यहां पर ज्यादा आजाएगी यहां पर कम आजाएगी एक मीटर यह यहां लिया है अब मैं दिखाऊंगा यहां पर कि अगर हमने पीछे वाली रीडिंग अब यहां पर पिछली वाली रीडिंग यह है अगली रीडिंग यह है पिछली वाली रीडिंग मैंस करने के बाद हमारे पास positive value आ गई एक मैसे अधा minus करेंगे तो 0.5 आ जाएगा लेकिन positive आ जाएगा अगर पिछली वाली रीडिंग मैंस करने के बाद हमारे पास positive value आ जाती है तो हमारा rise कहलाता है हमेशा याद रखना पिछली वाली रीडिंग मैंस करने के बाद अगर हमारे पास negative value आ गई तो हमारे पास फाल होता है पिशली वाली रीडिंग में अगली रीडिंग माइनस करने के बाद अगर हमारा positive value है तो हमारे पास राइत आ जाएगा तो यहाँ पर आप हम तेज तेज कर सकते हैं पिशली रीडिंग ये है अगली रीडिंग ये है पिशली रीडिंग ये है, अगली रीडिंग ये है, अब देखना है, ये पिशली रीडिंग है, ये अगली रीडिंग है, ये हमेशा आपको याद रखना होगा, तो ये पिशली वाली रीडिंग मैं से अगली रीडिंग माइनस करेंगे, 1.532, 532, माइनस करेंगे 2.015, 2.015 तो यहां पर हमारे पास negative में value आ गई तो यह क्या हो गया फाल हो गया फाल में लिखेंगे फाल में लिखेंगे 0.483 यहां पर हम negative sign नहीं लिखते हैं क्योंकि हमाई पता है कि फाल ही है तो फाल negative ही आ जाएगा अब आगे देखेंगे अब इसके लिए पिछली रीडिंग यह है और अगली रीडिंग यह है तो हम करेंगे 2.015 2.015 माइनस करेंगे हम 2.302 2.302 तो हमारे पास negative में value आ गई फिर से negative में value आ गई तो हम फाल के नीचे लिखेंगे 0.287 अब आगे देखिए आगे पिछली रीडिंग यह है अगली रीडिंग यह है तो हम करेंगे 2.302 2.302 माइनस करेंगे 1.635 1.635 जब हमने किया तो यह value जो है positive में आ गई तो positive में आ गई तो हमारे पास क्या आ जाएगा rise आ जाएगा इसकी सीद में 0.667 तो यह rise के नीचे लिखेंगे अगर positive value आ गई तो rise के नीचे लिखना है अगर negative value आ गई तो fall के नीचे लिखना है अब पिशली reading यह है और अगली reading यह है यह हमेशे याद रखना है यह पिशली reading यह अगली reading तो 1.635 1.635 मैंसे माइनस करेंगे 1.313 1.313 जब हमने किया तो positive value फिर से आ गई 0.322 0.322 positive value है तो rise के नीचे लिखेंगे अब देखिए इससे यह माइनस किया अब अगली यहाँ पर आपको याद रखना है पिशली वाली reading यह है अगली वाली reading यह है इस मैंसे यह माइनस करेंगे तो 2.210 2.210 मैंसे माइनस करेंगे 2.416 2.416 जब माइनस किया तो हमारे पास आ गया negative में आ गई वैल्यू 0.206 तो यहाँ पर लिखेंगे फाल के नीचे लिखेंगे 0.206 फाल के नीचे अब देखिए इस मैंसे यह माइनस किया तो यह आ गया अब पिशली वाली reading यह है अगली reading यह है तो 2.416 मैंसे माइनस करेंगे 1.012 2.416 2.2.416 मैंसे माइनस करेंगे हम 1.012 1.012 तो यह हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू आ गई तो यह 1.040 1.404 आ गई तो यहाँ पर लिखेंगे पॉजिटिव वैल्यू आ गई 1.404 अब पिशली वाली reading यह है अगली reading यह है 1.012 मैंसे माइनस करेंगे 1.012 माइनस 2.642 1.012 माइनस करेंगे 2.642 तो यह 1.63 लेकिन नगेट्यू मैं तो यहाँ पर माइनस माइनस नहीं लिखना है हमने 1.63 आ गई फाल के नीचे लिखेंगे ऐसे ही पिशली वाली reading यह है और अगली reading यह है 1.125 मैंसे माइनस करेंगे 2.126 माइनस 2.126 तो यह आ गई हमारे पास नगेट्यू मैं वैल्यू आ गई तो फाल फिर से आ जाएगा 1.001 आगे देखिए तो यह पिशली reading है अगली reading यह है 2.126 मैंसे माइनस करेंगे हम 1.902 तो यह हमारे पास पॉजिट्यू वैल्यू आ गई 0.224 तो यह पॉजिट्यू वैल्यू आ गई तो राइज के नीचे लिखेंगे तो ऐसे हम क्या करते हैं ऐसे हम इस टेबल को फिल करते हैं तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि राइज कौन सा है और फाल कौन सा है तो अब हमें final find out करना है reduced level यहाँ पर हमने reduced level find out करने हैं तो हमारे पास यहाँ पर benchmark 100 दिया हुआ है अगर आपके पास कोई benchmark नहीं दिया है तो आप खुद से 100 या 200 एजूम कर सकते हैं जो भी आफ एजूम कर लो 100 या 200 एजूम कर सकते हैं कुछ भी 1000 भी एजूम कर सकते हैं लेकिन 100 और 200 से 100 से हमारी जो calculations है वोग आसान हो जाती है तो पहली reduced level जो है वो हम 100 मान के चलते हैं जो benchmark होती है वही हमारी पहली reduced level होती है अब आगे क्या करना है आगे हमें इस point की reduced level find out करनी है तो हमें देखना है कि अगर फाल है तो इसको minus कर देना है इस मैंसे तो यह यहाँ पर आ जाएगी यहाँ की reduced level तो ऐसे यह अगली जो है वो इस मैंसे minus करके चलेगी हमारी तो यहाँ पर हमारे पास यह 100 है पहली reduced level तो अगली reduced level find out करने के लिए यह फाल है फाल का मतलब minus होता है तो 100 मैंसे minus करेंगे 0.483 तो यहाँ पर मैं करूँगा जल्दी जल्दी 100 minus 0.483 0.483 100 minus 0.483 तो यहाँ पर आ गया 99.5017 तो यह इस 0.2 की reduced level find out हो गी अब हमें आगे देखना है कि आगे अगर फिर से फाल आ गया तो फिर से minus करना है rise आ गया तो plus करना है ऐसे ही 99.5017 मैंसे फिर से फाल आ गया है फिर से फाल आ गया तो फिर से minus करेंगे minus करेंगे 0.287 0.287 minus किया तो यह आ गया 99.23 99.23 ऐसे ही इसमें अब आगे चलने के लिए जो है यहाँ पर rise है हमारे पास तो हमें क्या करना पड़ेगा plus करना पड़ेगा क्योंकि rise की value प्लस होती है 99.23 जो हमारे पास लिखा हुआ है और इसमें से plus करेंगे 0.667 plus करेंगे हम 0.667 तो अगली reading आ गयी हमारे पास 99.897 आगे इस point की reduced layout find out करने के लिए यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर फिर से rise है तो फिर से plus करना पड़ेगा 99.897 मैं से plus करना पड़ेगा 0.322 plus 0.322 करेंगे हम तो यह आगे हमारे 100.219 आगे हमारे इस point की reduced level अब फिर से आगे चलने के लिए यहाँ पर फिर से fall है तो माइनस करेंगे 100.219 माइनस करेंगे हम 0.206 0.206 हमने फिर से माइनस किया तो यह आगे है 100.013 आगे चलने के लिए इस point की reduced level find out करने के लिए यह rise आगे है यहाँ पर तो इस मैंसे यह plus करेंगे plus करेंगे 1.404 1.404 plus किया हमने तो यह आगे 101.417 इस की reduced level find out करने के लिए फिर से हमारे पास फाल आगे है तो फिर से minus करने करना पड़ेगा तो minus करेंगे हम 1.63 1.63 हमने minus तो 99.787 आगे हमारे पास अब इस ही मैंसे अगली reduced level find out करने के लिए फिर से फाल आगे है तो फिर से हम minus करेंगे minus करेंगे 1.001 1.001 minus करेंगे तो 98.786 आगे है अब अगली reduced level find out करने के लिए हमारे पास यहां पर rise आ रहा है तो वो plus करना पड़ेगा plus 0.224 plus करेंगे हम 0.224 तो हमारे पास 99.01 आ गई final reduced level तो ऐसे हम reduced level find out करते हैं अगर आपको reduced level benchmark पहला दिया है तो वो ही पहला reduced level हो जाएगा और अगर फाल है तो minus करेंगे तो आगे वाली reduced level आ जाएगी अगर rise है तो प्लस करेंगे तो आगे वाली reduce level आ जाएगी फाल के लिए minus करना है और rise के लिए प्लस करना है तो सब reduce level हम find out कर सकते हैं तो अभी तक हमने जो भी ये calculations की इनको हम check भी कर सकते हैं कि हमने ये जो calculations की है ये जो table बनाया है ये ठीक है कि हमारी कोई घलती होगे ये इस table में तो उसके लिए हमारे पास arithmetic check होता है तो उसके लिए होता है summation of four sides minus summation of back sides is equal to first reduced level minus last reduced level four sides का summation, back sides का summation first rl minus last rl के बराबर अगरा गया है तो हमारे पास जो calculation होती है वो बिलकुल सही होती है तो यहां पर आप देख सकते हैं four sides के debate में हमारे पास 3 values है 1.313, 2.642 और 1.902 तो यहां पर हम calculation करेंगे इनको sum करेंगे 1.313, 1.313 plus करेंगे हम 2.642 2.642 plus करेंगे हम 1.902 1.902 1.902 हमारे पास 5.857 आ गया है तो summation of four sides हमारे पास 5.875 आ गया है minus summation of back sides अब हमारे पास यहां पर देख सकते हैं यह हमारे पास back sides है back sides में भी हमारे पास 3 तीन ही values है इनको हम add करेंगे तो summation of back sides हो जाएगा 1.532 1.532 plus 2.210 2.210 plus करेंगे फिर से 1.125 1.125 तो यह हमारे पास आ गया 4.876 तो यह summation of back sides हमारे पास 4.876 आ जाएगा 4.876 यह होना चाहिए first reduced level first reduced level जो हमारे पास है वो 100 है और last reduced level हमारे पास जो है वो है 99.01 तो first reduced level 100 minus last reduced level जो हमारे पास 99.01 तो इसके equal होना चाहिए तो अब हम यहाँ पर करेंगे 5.875 5.875 minus करेंगे 4.876 4.876 तो हमारी value आ गई 0.99 0.99 value आ गई अब हमाई यहाँ पर देखना है 100 minus 99.01 100 minus 99.01 हमारे पास आ गई तो यह भी आ गई हमारे पास 0.99 की value तो 0.99 equal to 0.99 मतलब कि हमने जो भी calculations की है वो perfectly okay है तो हमारे पास यह question जो है properly complete हो गया है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है वीडियो को like कीजिए और हमें comment section में जुरूर पताए कि आपको और भी numerical चाहिए इस topic पे के नहीं thank you दोस्तो thank you for watching the video